मूवी रिव्यूज, मूवी बॉक्स ओफिस, लेटेस्ट न्यूज लेनी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल एकन को प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली सारी वीडियो सबसे पहले देख सकें हेलो, नमस्कार, आप देख रहे हैं Always New, आज इस एपसोड में मैं आप से बात करने वाल हूँ, DSP देव मूवी के बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में, तो मैं आपको बता दूँ कि ये एक पंजाबी मूवी है, और इस मूवी में देव खरॉंद लेडिंग रोल में है, इस मूवी ने अपने फर्स्ट डे से लेकर अपने फर्स्ट वीकेंड तक धमाकेदा कलेक्शन किया है, मैंने आपको कल बताया था कि जब इसका ओफिशल कलेक्शन आया तो मैं आपको जिरूर बताऊंगा, और इस मूवी का ओफिशल कलेक्शन आ चुका है, जैसा आप ये पो आ चुका है मैं आपको बता दूँ इस मुवी को रिलीज किया गया था पांच जुलाई 2019 को मुवी ने अपने फर्स्ट विकेंड में थ्री क्रोड एट्टिल लाइक का क्लेक्शन किया है और अभी इस क्लेक्शन में थोड़ा ड्रॉप देखने को या थोड़ी ग्रोथ हो सकती है जब इसका ओफिशल क्लेक्शन आएगा और इसी के साथ मुवी का फर्स्ट फॉर डेस का ट्रॉडल क्लेक्शन हो सकता है रहूं थ्री क्रोड सेवंटीएट लाइक क्या सपास अब बात करते हैं कि मुवी आज के दिन कितना क्लेक्शन कर सकती है जैसे आपको पता है कि आज इंडिया का वर्ल्ल कप का मैच है सेमी फाइनल का और यह मैच न्यूजिलेंड और इंडिया का है तो इस मैच में जितने बी इंडिया के लोग और यह वह मैच ज़रूर देखेगे कि आज पोलिवूर्ड मुवी होंगी चाहे तमिल तेल्कू जहां की भी मुवी होगी चाहे पंजाब मुवी सब ही मुवीण को ड्रॉब देखने को मिल यह आजlic Adlane आरंट 45 lakh yas fuss का collection कर सकती है movie के collection में 15 lakh yas fuss ka drop देखने को मिल सकता है total collection की बात की जां तो movie का 4 crod 23 से 4 croda 25 lakh yas JP क Palshks a collection हो सकता है first five days में तो आपको कहिए खेंड है is movie का बारे में collection का बारे मा आपको comment box में लिख के बता है channel को subscribe जूर करें क्योंकि इसी चैनल पर मैं आपको पंजबी मुविस की सारी बॉक्स ओफिस अपडेट देता हूं और बैल आगन को जुरूर पैस करें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अप्लोड करूँ तो आप ते कुछ वीडियो की नोटिफिकेशन पहुन सके और मैं साथ ही साथ आपको बता दूँ कि ये मुवी जो फर्स्ट वीकेंट का इसका कलेक्शन है ये आप कह सकते हैं कि सूपर हिट कलेक्शन है मैंने आपको पहले पताया था कि इस मुवी का बजट जो है वो अरांड 6 से 8 क्लोड के आसपास का बजट है और मुझे लगता है कि ये मुवी अपने फर्स्ट वीक से वीक में शायद बजट रिकवर कर ले और उसके बाद मुवी को प्रॉफिट होना भी स्टार्ट हो सकता है क्योंकि इस मुवी के सैटलाइट राइट्स डिजिटल राइट्स वो भी बिके है तो उससे भी मुवी को हैं वो काफी पैसा आता है और अब तो मुवी नेट्फलिक्स में और यूट्यूब पे भी रिलीस की जाती है जहां से भी इन मुवी को काफी पैसा आता है तो ये मुवी सकसेस हो चुकी है बॉक्स ओविस में और आपको कहाना है इस मूवी के बारे में इसके कलेक्शन के बारे में आपको कमाड़ बॉक्स में लिखके बताया है धन्यवाद